माध्य भारत की सबसे बड़ी क्रशी प्रदशनी अग्रोविजन जो विधर्व में क्रशी परिवर्तन का एक महत पून माध्या में 27 नमंबर 2030 को PDKP ग्राउंड दावा नाकपुर में आयुजित की जा रही है विधर्व के किसानों को शिक्षित प्रोटसाहित और सशक्त बनाने के उद्देश को ध्यान में रखते हुए केंद्रिय मंत्री नितिन गजकरी के मार्ग दर्शन में एग्रोविजन की योजना 14 साल पहले शुरूई थी कुछी समय में यह मध्य भारत की सबसी लोग प्री प्रदशनी बन गई है कारिशाला हैं जो क्रशी प्रोट्दुगी की प्रस्थिक्षन का केंद्र बिंदू है राश्री और अंतराश्री स्तर के उत्रक्रेश्टि प्रोट्दुगी की प्रस्थिती हॉल क्रशी में नवीनतम विश्यों पर कारिशाला हैं सम्मेलन जो विधर्प की क्रश्य उध्यों को नई दिशा देते हैं प्रोट्दुगी की नवचार के साथ साथ MSME और प्रशुधन के लिए विशेश बूत प्रदर्शनी की विशेशताएं होंगी किसानों को प्रस्थिक्षित करने और प्रेज़ित करने के लिए एग्रोविजन की कारिशाला होंगी एग्रो विजन के प्रमुक कारेशाला में उत्पादन तकनीक नहीं खेती के तरीके संयुक्त उध्याम उन्नत तकनीक बाजास विदाएं पशुदन प्रबंदन इंफ्रस्ट्रॉक्चर पर जोड दिया जाएगा इस बात की चानकारी केंद्रिय मंतरी नितिन गटकरी इन्हों ने पत्र परिश्यत में दी है संदर बादला श्यतकरी गरसता है आत्मत्या करतो 10,000 पंप्षा जासता आत्मत्या जनी के लिया तेला तंत्रत न्याना बद्दल मार्गदर्शन करूं सीड nursery, plant तेची प्रोसेसंग, तेची विक्री तेला सम्डूद्ध संपन्न र कसा करता है जसा स्मार्ट शहर धालिये तशी स्मार्ट विलेजेस कसे होतील और या संदरबाद विधरबाद ली स्ट्रेंग काया है विकनेसेस काया है और या संदरबाद चा सग्ड़ मार्गदर्शन कसो हुई याचा योजने तु आमी एगरुविजन करतो है क्यामरपरसन राजखुमा मोहर के साथ अभिशिक पांसी बीसेन न्यूस नागपूर याचा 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 है